तो गाइज़ अगर आपके हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा झंझनाहट होती है, खून की कमी होती है, या कई बार क्या होता है कि हाथ पैरों में लगता है ना चींटियाँ सी चल रही है, तो आज के इस वीडियो में एक ऐसी टैबलेट्स के बारे में बताऊंगा। अगर आप इस कैप्सूल को या इस टैबलेट को यूज़ करोगे तो आपकी सारी प्रॉब्लम जो होगी सॉल्व हो जाएगी, यानी झंझनाहट होना, कमजोरी, सुस्ती जैसी कंडीशन जो होगी सब कुछ ठीक हो जाएगी मात्र एक गोली से। तो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा, कौन सी है ये गोली वो हम आगे बात करेंगे। सो अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। गाइस मेरा नाम है अंकुश और आप देख रहे हैं medical Jankari यूट्यूब चैनल। ऐसी हेल्पफुल medical Jankari अगर आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। देखिए ये क्या टैबलेट जो आती है आपका nurokind lc, nurokind lc के नाम से मिल जाता है। इस प्रकार से मैनकाइंड फार्मा की तरफ से मिल जाता है। पंद्रह टैबलेट जो होती है दो सौ चालीस रुपये की देखने को मिल जाती है, लेकिन ये वैल्यू फॉर मनी प्राइस के साथ देखने को मिल जाता है कि इसके काम भी ज़्यादा इतने अच्छे हैं और ऐसे ही ज़्यादा इसमें इंग्रीडियंट्स होते हैं वो डाले जाते हैं। बात करते हैं सबसे पहले इसके इंग्रीडियंट्स। इसमें आपको मिल जाता है एन कार्टिनिन। एन कार्टिनिन क्या होता है, बेसिकली फैट को एनर्जी में कन्वर्ट करता है और आपका बॉडी जो होता है इसको लिवर में, किडनी में रखता है एंड साथ में मसल्स में ग्रोथ करने में मदद करता है। हार्ट ब्रेन के लिए बहुत ज़्यादा काम करता है, फंक्शनिंग में काम करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है l carnitine. बेसिकली दूसरा इसमें आ जाता है l tartrate. बेसिकली ये भी एक एंटीऑक्सीडेंट होता है। दोनों ही काम जो होते हैं सेम होते हैं, मतलब फैट बर्नर की तरह ही काम करते हैं, आपके मसल्स को ग्रोथ करते हैं, ब्रेन को फंक्शनिंग करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, यानी आपकी बॉडी को फुल ऑन बॉडी को एक्टिव रखने में ये बहुत ही ज़्यादा काम करता है। तीसरे इसमें इंग्रेडिएंट्स आता है मिकोबालामिन। मिकोबालामिन होता है बी ट्वेल्व की कमी, यानी ब्रेन में आर बी सी के लिए, खून के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसकी वजह से खून की कमी जो होती है आपकी बॉडी में देखने को मिल सकती है। चौथा ला, लास्ट आ जाता है इसमें फॉलिक एसिड। फॉलिक एसिड एक विटामिन बी नाइन होता है जो खून को बढ़ाने में मदद करता है, ब्रेन के लिए बहुत ज़्यादा, ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, आर बी सी वगैरह बढ़ाने के लिए फॉलिक एसिड का जो होता है बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। बात करते हैं इनके यूजेस के बारे में या nurokind lc के बेनिफिट्स के बारे में, किन किन कंडीशनों में आप इस टैबलेट्स का यूज़ कर सकते हैं। पहला काम आ जाता है आपका एनीमिया, यानी खून की कमी। जब आपकी बॉडी में खून की कमी हो जाती है उस कंडीशन में इस टैबलेट को यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि इसमें vitamin B twelve, B nine जैसे इंग्रीडियंट्स होते हैं, मेकोबालामिन, फॉलिक एसिड जो होता है वो डाला जाता है। सो, और यूजेस के बारे में बात करें तो एक प्रकार से फैट बर्नर की तरह होता है, मतलब आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा फैट वगैरह जो होता है वो ख़त्म करने में मदद करता है। तीसरी चीज़ कमजोरी या वीकनेस को दूर करता है, क्योंकि इसमें मेकोबालामिन, फॉलिक एसिड जैसे इंग्रीडियंट्स होते हैं वो डाले जाते हैं। सुस्ती, आलस्य या सांस लेने में दिक्कत आती है या कमजोरी महसूस होती है, आरबीसी बनाने में भी काम करता है, क्योंकि इसमें आपका फॉलिक एसिड एंड मेकोबालामिन या कहीं B twelve and B nine जो होते हैं वो विटामिन होते हैं डाले जाते हैं। हेयर लॉस हो रहा है या फिर मुंह में बहुत ज़्यादा छाले हो रहे हैं, ऐसी कंडीशन में भी यूज़ किया जा सकता है। थकावट हो रही है, न्यूरोपैथी पेन। न्यूरोपैथी पेन में बेसिकली क्या होता है कि एक प्रकार का नर्व्स प्रॉब्लम होता है जिसमें आपके हाथों में या पैरों में जो होते हैं झंझनाहट होनी शुरू हो जाती है या फिर चींटियाँ चलने जैसी महसूस होती है, ऐसी कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। या फिर सप्लीमेंट्स के तौर पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं डायबिटिक न्यूरोपैथी वगैरह कंडीशन में एंड प्रेगनेंसी के दौरान भी ये एनीमिया को दूर करने के लिए इसका यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि इसमें फॉलिक एसिड और विटामिन होता है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान इसको यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। एंड साथ में फॉलिक एसिड की कमी को दूर करता है, vitamin b12 की कमी को दूर करता है, यानी आरबीसी को बढ़ाने में मदद करेगा, या फिर ब्रेन की ग्रोथनेस, भूलने की बीमारी हो रही है, अल्जाइमर डिजीज़ हो रहा है, या फिर कमज़ोर नसें हो रही है, नसों के पेन वगैरह में भी आप इसका यूज़ इजीली कर सकते हैं। One of the best medicine है आपका जो nurokind lc tablets आती है, तो मेडिकल में भी आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। इसका डोजेज होता है बेसिकली ओडी होता है, यानी एक दिन में एक बार लिया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर के कंसल्ट के हिसाब से आप इसको दिन में दो से तीन बार भी यूज़ कर सकते हैं। एंड डेली एक ही टाइम पर आपको यूज़ करना चाहिए, रात को सोते समय या फिर सुबह जैसे आप जो भी आप यूज़ करते हो उसी तरीके से यूज़ किया जा सकता है। side-effects, मितली होना, उल्टी होना, सिर दर्द होना, ऐसी कंडीशनें हो सकती है। अब ऐसा कंपलसरी नहीं कि हर किसी को ऐसे side-effects हो। प्रिकॉशंस के बारे में बात करें, अगर आपका प्रेगनेंसी है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो यूज़ करने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। अगर आपको इस इंग्रेडिएंट से एलर्जी हो, जैसे कई बार होता है ना l carnitine से किसी को एलर्जी हो जाती है, तो ऐसे कंडीशन में यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। लीवर डिजीज़ है, फैट डिजीज़ है, तो यूज़ करने से पहले डॉक्टर से परामर्श ज़रूर कर लीजिएगा। एंड ये था दोस्तों nurokind lc मेडिसिन के बारे में डिटेल्स वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर जरूर करें। कुछ भी डाउट्स है तो कमेंट्स बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताइएगा। सो मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।